नमस्कार, मैं हूं अनीता दिनेश। Gardening Aesthetics में आप सबका स्वागत है। Gardening Aesthetics में आज हम बात करेंगे एक खूबसूरत विंटर फ्लावरिंग plant के बारे में। लंबी डंठलों में खिलने वाला ये फूल लंबे समय तक टिका रहता है। बहुत ही आसान है इसकी केयर, कोई खास केयर नहीं है। जैसे तमाम विंटर फ्लावरिंग plant हम लगाते हैं वैसे ही आप इसको लगा सकते हैं। अभी आपको इसके छोटे प्लांट्स आराम से मिल जाएंगे और चाहे तो आप पॉट में लगे हुए पॉटेड प्लांट्स भी ला सकते हैं। इस plant को किस तरह लगाएं, किस तरह से इनके सीड्स कलेक्ट करें और किस तरह से आप इनको मेंटेन करें, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। लंबी डंठलों में खिलने वाला ये फूल लंबे समय तक टिका रहता है। बहुत ही आसान है इसकी केयर, कोई खास केयर नहीं है। जैसे तमाम विंटर फ्लावरिंग plant हम लगाते हैं वैसे ही आप इसको लगा सकते हैं। अभी आपको इसके छोटे प्लांट्स आराम से मिल जाएंगे और चाहे तो आप पॉट में लगे हुए पॉटेड प्लांट्स भी ला सकते हैं। इस plant को किस तरह लगाएं, किस तरह से इनके सीड्स कलेक्ट करें और किस तरह से आप इनको मेंटेन करें, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। ये जो फूल होता है ये लंबे स्टॉक्स में खिलता है और यूरोपियन कंट्रीज़ में इसको सुख, समृद्धि और खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। इसलिए मैरिज सेरेमनीज में इसका जो उपयोग है वो बहुतायत में किया जाता है। तो चलिए आज बात करते हैं इस खूबसूरत stock flower के बारे में, इससे जुड़ी हुई तमाम बारीकियों के बारे में। तो चलिए देर नहीं करते हैं, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
स्टॉक एक ऐसा फ्लावरिंग plant है जो बहुत आसानी से सीड से ग्रो होता है और ख़ास करके आपको ज़्यादा क्वांटिटी में लगाना हो, ज़्यादा बड़े एरिया में लगाना हो, तब तो आप ऐसा बिल्कुल करें कि सीड्स को ले लें। सीड्स आपको एटी रुपीज़ से लेकर के और एक सौ बीस पच्चीस रुपये तक किसी भी सीड की अच्छी शॉप में मिल जाएंगे। पर कोशिश करें कि या तो ब्रांडेड सीड्स लें और या फिर हाइब्रिड क्वालिटी के सीड्स लें, जो कि जिनमें जर्मिनेशन का जो रेट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। अदरवाइज़ अगर आप इवन आप अगर किसी ऑनलाइन साइट से भी ख़रीदते हैं तो ब्रांडेड सीड्स पे ही फोकस करें। कीमत में बहुत अंतर नहीं होता है, पर जर्मिनेशन में अंतर हो जाता है। और इसके साथ ही साथ आप इस तरह से छोटे सैपलिंग्स नर्सरी से ला सकते हैं जो आपको दस से बारह रुपयों में मिलेंगे, इनसे भी आप लगा सकते हैं। और अगर आपके पास छः इंच का एक पॉट है तो उसमें चार प्लांट्स लगाएं और उससे बड़े पॉट में आप छः प्लांट्स, आ, सात plant लगा करके एक थिक और घना पॉट तैयार कर सकते हैं। स्टॉक को अगर आप क्यारियों में लगाएंगे तो भी ये बहुत अच्छे फ्लावरिंग plant साबित होते हैं और इनकी हाइट अच्छी बढ़ जाती है।
यूरोपियन कंट्रीज़ में इनको सुख और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है और इनको बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में मैरिज सेरेमनीज़ में सजावट के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा आप इनको फ्लावर पॉट में कट फ्लावर की तरह सजाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इनके जो स्टॉक्स होते हैं वो बहुत समय तक तरोताज़ा होते हैं और अगर आप अध खिले हुए स्टॉक्स को डालेंगे तो वो पानी में पड़े रहेंगे और धीरे-धीरे करके उनकी ऊपर की जो बर्ड्स होंगी वो पानी में ही खिलती भी रहती हैं। इस तरह से ये घर के को सजाने के काम में भी आते हैं और साथ ही साथ ये जो प्लांट्स होते, ये जो फ्लावर्स होते हैं ये पॉलिनेटर्स को भी बहुत अट्रैक्ट करते हैं। स्टॉक के फूलों पर आप अक्सर तरह-तरह के पॉलिनेटर्स, चाहे वो सनबर्ड्स हों, चाहे वो हनी बीज हों, चाहे वो तमाम और तरह के पॉलिनेटर्स हों, उनको मंडराते हुए देख सकते हैं। लंबे समय तक पॉट्स में टिके रहते हैं तो आपके गार्डन में लंबे समय तक
खूबसूरती बिखेरते हैं। अगर आप इनको कोलियस के संग, मैरीगोल्ड्स के संग और तमाम तरह के लंबे स्टॉक वाले फ्लावर जैसे ल्यूपिन और जैसे लार्कस्पर वगैरह के संग, ग्लैडियोलस के संग लगाएंगे तो भी ये देखने में अच्छे लगते हैं। अगर आप इनको सिनेरेरिया के साथ भी लगाएंगे तो भी ये देखने में खासे खूबसूरत लगते हैं। तो मिट्टी काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन रिच चाहिए होती है, इसलिए मिट्टी में आप अगर 30% गार्डन सॉइल यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप उसमें कम से कम 35% 35% ऑर्गेनिक मैन्योर, लीफ मोल्ड और, और सैंड, कोर्स सैंड वो यूज़ करें, क्योंकि इससे सॉइल वेल ड्रेनिंग बनेगी, पोरस बनेगी, plant की रूट को अंदर फैलने के लिए जगह मिलेगी और plant हेल्दी होगा। plant हेल्दी होगा तो इनमें स्टॉक्स जो हैं वो लंबे आएंगे, जिनमें काफ़ी बड़ी तादाद में कलियां आएंगी और plant खूबसूरत बना रहेगा। क्योंकि ये विंटर फ्लावरिंग plant है इसलिए इनको 6 से 8 घंटे की धूप चाहिए और अगर जितनी अच्छी धूप होगी उतने हेल्दी इनके फ्लावर आएंगे, उतने कॉम्पैक्ट इनकी जो है स्टॉक्स बनेंगे। इसलिए आप इनको 6 से 8 घंटे की धूप में रखें। अगर आपके यहाँ 6 से 8 घंटे की धूप नहीं आती है तो भी आप इनको अच्छा फर्टिलाइज़र ऐड करके ठीक-ठाक फ्लावरिंग ले सकते हैं। पर अगर धूप आती है तब जो स्टॉक के फ्लावर की ब्यूटी होती है वो अलग ही लेवल पे होती है और काफ़ी डेंस इनके फिर फ्लावर खिलते हैं। एक गमले में अगर आप कई फ्लावरिंग plant लगाएंगे तो उससे आपका जो गमला है वो थिक हो जाएगा, बुशी हो जाएगा, घना बनेगा और उसमें जब फूल खिलेंगे तो वो काफ़ी भरे भरे लगेंगे। तो आप इनको गमलों में, छोटे गमले में आप 4 plant, उससे बड़े गमले में आप 5 plant, 6 plant, 7 plant गमले के साइज़ के अकॉर्डिंग बढ़ाते रह सकते हैं और लगा सकते हैं। क्यारियों में भी आप इनको कम से कम एक दूसरे से 4-4 इंच की दूरी पे लगाएं, क्योंकि मिट्टी में लगे हुए स्टॉक के जो प्लांट्स होते हैं वो काफ़ी तेज़ बढ़ते हैं, काफ़ी उनकी जो स्टेम होती है वो थिक और हेल्दी हो जाती है। ये plant फ्रॉस्ट सेंसिटिव होता है, तो जो लोग नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, खास करके नॉर्थ इंडिया के प्लेन्स में रहते हैं और वहाँ पर दिसंबर और जनवरी में कुछ दिनों के लिए फ्रॉस्टी वेदर कंडीशंस बनती हैं, ऐसे में आपको इन प्लांट्स को बचाने का जो सबसे आसान तरीका है वो ये है कि आप इनमें आफ्टरनून में वाटरिंग करके रखें, ताकि मिट्टी जब गीली रहेगी तो plant पे फ्रॉस्ट का असर नहीं होगा और आपका plant ख़राब नहीं होगा। अदरवाइज़ इनको और किसी तरह की कोई समस्या होती नहीं है। ये जो फ्लावरिंग plant होते हैं ये अगर आप थोड़ी सी मेंटेनेंस अच्छी रखें और जब तेज़ धूप पड़ने लगे मार्च में तो इनको थोड़ा सा सेमी शेडी एरिया रख दें तो ये इनके फूल लंबे समय तक अच्छे बने रहते हैं और ये अप्रैल के फर्स्ट वीक तक ठीक-ठाक फ्लावरिंग देते रहते हैं। अब बात कर लेते हैं वाटरिंग की। इस plant को एक रेगुलेटेड वाटरिंग स्केड्यूल की ज़रूरत होती है, यानी कि जब ऊपर 1.5 इंच की मिट्टी सूख जाए तब आपको इसमें दोबारा पानी डालना है। ज़्यादा पानी डालने से plant लंबा होगा, लेगी होगा, उसकी स्टॉक लंबी तो होगी पर उसमें फूल जो है वो गुथे हुए नहीं आएंगे, यानी कि ज़्यादा तादाद में नहीं आएंगे और फूल जल्दी ही उनके किनारे ब्राउन होकर के ख़राब होने लगेंगे। और अगर आपने इसमें पानी में ज़्यादा गैप कर दिया तो फिर इसके जो फूल हैं वो उतने अच्छे से खिलेंगे नहीं और plant में एक बार अगर plant मुरझा जाएगा तो उस समय उसमें खिले हुए फूल दोबारा अच्छे से रिवाइव नहीं कर पाएंगे, जिससे कि plant में स्टॉक्स की खूबसूरती पर और उनके लंबे समय तक खिले रहने पे असर पड़ेगा। इसलिए पानी को कॉन्शियसली डालें, रेगुलेटेड डालें, पर पानी एक फिक्स इंटरवल पे डालें ताकि आपका plant हाइड्रेटेड रहे। plant में शुरुआत की स्टेज में कम वाटरिंग की ज़रूरत होती है, क्योंकि शुरू में ज़्यादा पानी डाला आपने तो plant ख़राब होने का, उसमें तरह तरह के इन्फेस्टेशंस और फंगल इन्फेक्शन होने का डर रहता है। पर जैसे जैसे फूल खिलने लगे तब पानी आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से डालते रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर plant हाइड्रेटेड रहेगा तो फूल लंबे समय तक तरोताज़ा और अच्छे दिखते रहेंगे। बात कर लेते हैं इसकी फर्टिलाइजेशन नीड्स की, और इसमें आपको सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखना है वो ये रखना है कि आपके स्टॉक्स लंबे आएँ, उनमें गुथे हुए फूल आएँ, फूल लंबे समय तक टिके। इसके लिए आपको इसको रेगुलर फर्टिलाइजेशन करना पड़ेगा। और उस फर्टिलाइजेशन प्रोग्राम में जब सैपलिंग से plant के बड़े होने की स्थिति है उस समय आपको कोई भी high nitrogen fertiliser inorganic organic डालना होगा। आप एन पी के नाइनटीन नाइनटीन डाल सकते हैं, आप ऑर्गेनिक कोई भी हाई नाइट्रोजन लिक्विड मैन्योर भी डाल सकते हैं और वर्मी कंपोस्ट को, काउडंग मैन्योर को जो कि पुराना और एज्ड हो वो भी यूज़ कर सकते हैं। पर जैसे ही ये plant बढ़ने लगेगा और इसकी छः साढ़े छः इंच की लंबाई हो जाए तब आप इसको डी ए पी यानी कि कोई भी फॉस्फोरस पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र पे स्विच करें, क्योंकि तब इसमें फूलों और कलियों को खिलाने की ज़रूरत होगी।
स्टॉक का plant एक हैवी फीडर plant है, यानी कि इसको अच्छी तादाद में और न्यूट्रिटिव सॉइल चाहिए। ऑर्गेनिक होगा, इनऑर्गेनिक होगा, मिक्स्ड होगा, ये आपकी अपनी चॉइस पर है। पर ऑनेस्टली अगर कहें तो इनऑर्गेनिक यानी कि केमिकल फर्टिलाइज़र्स की छोटी सी क्वांटिटी भी आपके प्लांट्स में फ्लावरिंग की क्वांटिटी को बढ़ाती है और उनके ग्रोथ को काफ़ी तेज करती है, ये एक फैक्ट है। पर अगर आप सिर्फ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र पे रिलाई करना चाहते हैं, यूज़ करना चाहते हैं, तो भी आप ऑर्गेनिक डीएपी, ऑर्गेनिक एनपीके को यूज़ करके अपने plant में डाल सकते हैं। और सीजनल विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए सरसों की खली भी एक बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र होती है। थोड़ी सी क्वांटिटी में सरसों की खली को पानी में भिगो के रख दें, दो तीन दिन बाद इसको बहुत डाइल्यूट करें, फिर अपने सारे विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स में इंक्लूडिंग स्टॉक में आप डाल सकते हैं। सरसों की खली पोटेशियम और फॉस्फोरस रिच होती है और ये plant में फ्लावरिंग की जो गति होती है उसको एनहेंस करती है। इसके अलावा भी आप फ्लावरिंग को बढ़ाने के लिए, लंबे स्टॉक्स पाने के लिए, उनमें बहुत सारी बर्ड्स पाने के लिए पोटाश को भी यूज़ कर सकते हैं।
इसके अलावा हर 15-20 दिन पर आप अपने स्टॉक के प्लांट्स में बोन मील पाउडर को एक एक चम्मच ऐड करते रहें और कम से कम महीने में एक बार एक टीस्पून माइक्रो न्यूट्रिएंट पाउडर, और जब मिट्टी को तैयार कर रहे हों तब भी एक चम्मच माइक्रो न्यूट्रिएंट पाउडर डालना ना भूलें। इन तमाम चीज़ों से आपके plant की ओवरऑल ग्रोथ भी अच्छी होती है और उसमें अच्छी तादाद में फ्लावरिंग होती है, plant मजबूत होता है और जब हेल्दी plant होगा तो उसमें किसी भी तरह के इन्फेस्टेशन होने के चांस ना के बराबर होते हैं।
फ्लावरिंग प्लांट में एक बात और ध्यान देने की होती है कि जब पानी आप डालते हैं तो फूलों पर पानी ना पड़े, क्योंकि जब हम पानी डालते समय फूलों को भिगो देते हैं तो उससे उनकी खूबसूरती और उनकी लाइफ दोनों ही कम होती है। पानी में भीगे हुए फूल ज़्यादा दिनों तक फिर नहीं चलते हैं।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि गार्डनिंग से जुड़े हुए मैं जो अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे। मेरे वीडियोस के लिंक को अपने गार्डनिंग लविंग फ्रेंड्स के संग शेयर कर सकते हैं और पसंद आने पर उनको लाइक ज़रूर किया करें। लाइक करने से हमारे वीडियोस की रीच बढ़ती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचते हैं। Thank you very much.